Friends, welcome to this new lesson history MCQ presented by BHAGAT EDUCATION. शुरू करते हैं। इसमें मेनली modern history के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपका कि who was the first, first Indian native ruler to accept subsidiary alliance. तो सब्सिडरी अलायंस सबसे पहले एक्सेप्ट किसने की थी? निज़ाम ऑफ हैदराबाद ने, ठीक है। तो आप एक शॉर्ट ट्रिक ध्यान रखना, एच एम टी तो सबसे पहले की थी हैदराबाद ने, then Mysore, then Tanjore. Lord Wellesley के द्वारा ये उस टाइम लाई गई थी जो गवर्नर जनरल थे 1798 से 1805 तक, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछेगा कि इंट्रोड्यूस सबसे पहले किसने की, तो अगर ये ऑप्शन में हो मार्कस डुप्लेक्स जो फ्रेंच गवर्नर जनरल थे, तो आप ये लगाना, ठीक है। ये, ये इन्होंने सबसे पहले की थी, बाद में उसका यूज़ लॉर्ड वेलेस्ली ने भी किया। तो ये एक्चुअली होता क्या था कि रूलर जैसे प्रिंसली स्टेट है तो हैदराबाद के रूलर हैं तो रूलर तो वही रहेंगे, लेकिन अल्टीमेट जो रूलर होंगे वो कौन होंगे? अंग्रेज होंगे। तो वो किस तरह से होते थे कि वहाँ पे एक तो जो प्रिंसली स्टेट वाले होते थे उनको ब्रिटिशर्स की एक आर्मी मेंटेन करनी होती थी, ठीक है, कि हम आपकी रक्षा करेंगे लेकिन आ-, आपको हमारी आर्मी जो है मेंटेन रखनी पड़ेगी। उसके अलावा जो प्रिंसली स्टेट्स थी वो किसी दूसरी प्रिंसली स्टेट से कोई रिलेशन नहीं बना सकती विदाउट परमिशन ऑफ ब्रिटिशर्स। किसी दूसरी फॉरेन कंपनी से, मतलब वहाँ पे उस टाइम, अ, फ्रेंच भी थे, डच भी थे, तो उनसे भी वो कोई डील नहीं कर सकती विदाउट परमिशन ऑफ ब्रिटिशर्स। तो इस तरह से था एच एम टी। उसके बाद अवध, सिंधिया एटसेट्रा सब आ गए। परमानेंट सेटलमेंट किसके साथ हुआ था? तो ध्यान रखना, permanent settlement was made in 1793 by Lord Cornwallis. और इसमें क्या होता था कि ज़मींदारों से सेटलमेंट हुआ था कि आप हमको ये जैसे, अ, जो भी आप टैक्स वसूल करते हो उसमें से 10वां भाग हमको दे दो और एक भाग आप रख लो, वो कितना भी हो, ठीक। तो इस तरह से परमानेंट सेटलमेंट हुआ था। इसके अलावा दो सेटलमेंट और थे। ये कहाँ हुआ था परमानेंट सेटलमेंट? वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बंगाल वाली साइड पूरी आ गई। उसके अलावा यूपी, अरुणाचल प्रदेश और एमपी। और रैयतवारी सेटलमेंट आप देखोगे तो रे-, रैयतवारी सेटलमेंट में क्या था, किसने किया था ये? एक थे आपके सर थॉमस मुनरो और कैप्टन अलेक्जेंडर रीड, दो नाम ध्यान रखने हैं। और कहाँ कहाँ पे हुआ था ये ध्यान रखना है। तो आपके साउथ में हुआ था तमिलनाडु, और उसके बाद बाद में महाराष्ट्र, बेरार, बेरार ये छत्तीसगढ़ वाला रीजन, हाँ, ईस्ट पंजाब, ईस्ट पंजाब समझ गए ना कहाँ पे? ईस्ट पंजाब मतलब जो अभी जो आपका बांग्लादेश है वो, कुर्ग और आसाम।
ठीक है, महालवारी सिस्टम में क्या था? देखो, रैयतवारी सिस्टम में किसानों से डील करते थे, उसमें परमानेंट सेटलमेंट में क्या था? ज़मींदारों से। रैयतवारी में किसानों से डील करते थे, किसान देंगे। महलवारी में क्या था? दोनों का मिक्सचर था। इसमें क्या करा, कुछ कुछ मतलब एक महल बना दिया, एक ग्रुप बना दिया किसानों का, उस ग्रुप में से जो उनका लीडर होगा ना उससे डील करेंगे। ठीक है, तो इसमें महलवारी सिस्टम था। तो ये कहाँ पे था आपका? North west provinces of the Bengal presidency, north west provinces of Bengal presidency. ध्यान रखना ये उस टाइम बंगाल या उत्तर प्रदेश है अभी का, तो उस टाइम की जो बंगाल प्रेसिडेंसी थी बहुत बड़ी थी वो, तो इसलिए आप ध्यान रखना है, कंफ्यूज मत होना। तो आपका 1822 में हुआ था ये, नाइनटीन सेंचुरी में ही हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा हुआ था। तो हमने क्या देखा, permanent settlement Lord Cornwallis, ryotwari settlement आपका Thomas, captain Alexander Read and Thomas Munro, और आपका महलवारी सिस्टम हॉल्ट मैकेंजी। ठीक है, एरिया भी आपको बताया मैंने। तो एरिया आपका क्या है, आपका जो वो है वेस्ट बंगाल उड़ीसा वाला रीजन परमानेंट सेटलमेंट, फिर आपका साउथ का रीजन और ईस्ट बंगाल का रीजन महलवारी, और आपका इधर जो आपका हम आ गए उत्तर प्रदेश वाली साइड, तो वहाँ पे कौन सा आएगा, महलवारी सिस्टम आएगा। ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस किसने कहा था? तो वी डी सावरकर ने कहा था, विनायक दामोदर सावरकर, जिन्होंने अभिनव भारत संस्था की भी स्थापना की थी। अच्छा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जस्ट बाद कौन सा रिवोल्ट हुआ बंगाल में? तो ये देखो जितने भी रिवोल्ट लिखे हैं सब बंगाल में ही हुए थे। ध्यान रखना नील की क्रांति, जो नील विद्रोह हुआ था, जिसके वो नील दर्पण एक बुक भी लिखी गई है दीनबंधु मित्रा के द्वारा, तो वो भी नील रिवोल्ट से ही रिलेटेड है। तो ध्यान रखना सन्यासी रिवोल्ट तो बहुत पहले हुआ था सत्रह सौ सत्तर अठारह सौ बीस के बीच में, और आनंद मठ जो किताब है वो इस पर ही बेस्ड है। संथल रिबेलियन जस्ट पहले हुआ था, ये भी बंगाल में ही था। सिद्धू कानू इसके जो लीडर्स थे। नील विद्रोह उनसाठ साठ में जस्ट बाद सत्तावन के, और बंगाल पाबना रिवोल्ट तिहत्तर छिहत्तर में हुआ था। ठीक है, बंगाल में। सबसे आपको ये ध्यान रखना है सन्यासी रिवोल्ट की, क्योंकि सबसे पहले जो ये रिवोल्ट हुआ था उसमें ही हुआ था। शुद्धिकरण जो मूवमेंट था, which of the following organisation supported the purification movement, तो ध्यान रखना आर्य समाज से ये शुद्धिकरण जो है ये रिलेटेड है। इसके फाउंडर थे दयानंद सरस्वती 1875 में, जिन्होंने go back to Veda Vedas कहा था। ब्रह्म समाज सबको पता है, राजा राममोहन राय, ईयर ध्यान रखना 1828। उसके बाद आपका ये प्रार्थना समाज है, प्रेयर समाज लिखा हुआ है, thanks to Google. तो ये प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग ने बनाया था 1867 में। सबसे पहले कौन बना, उसके बाद कौन आया, और उसके बाद कौन आया, आर्य समाज।
ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हंटर कमीशन जो है वो किसके टाइम में है ये भी बताना है आपको, और किससे रिलेटेड थी। तो ध्यान रखना प्राइमरी एजुकेशन से रिलेटेड थी। वुड्स डिस्पैच भी एजुकेशन से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये देखो इसने बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन दिया है। रीज़न क्या है उसका, हंटर कमीशन एजुकेशन से रिलेटेड है, बहुतों को पता है, बट इसमें सब सब ऑप्शंस में एजुकेशन लिखा हुआ है, तो आपको ध्यान रखना है प्राइमरी और मिडिल एजुकेशन से रिलेटेड थी, ठीक है। और ये किसके टाइम में आई थी, लॉर्ड रिपन के टाइम में आई थी, जिनको डिसेंट्रलाइजेशन का फादर भी कहा जाता है, ठीक है। तो 1882 83, इससे पहले जो थे ना लॉर्ड लिट्टन थे, अभी पढ़ेंगे उनके बारे में हम। तो अमृत बाज़ार, अगला क्वेश्चन है आपका, अमृत बाज़ार पत्रिका जो है वो किसने, ये न्यूज़पेपर था, इसके फाउंडर कौन थे? तो ध्यान रखना शिशिर कुमार घोष थे। अमृत बाज़ार पत्रिका A B P, okay. Shishir Kumar Ghosh और मोतीलाल घोष ने बांग्ला में पब्लिश किया था। बड़ी इंटरेस्टिंग एक किस्सा भी है कि एक लॉर्ड लिट्टन ने वर्नैकुलर प्रेस एक्ट लाया था। उसके अंडर क्या था कि जो भी देशी भाषाओं में जो इंडिया में न्यूज़पेपर थे उनके ऊपर उनको वो अंग्रेजी सरकार कभी भी बैन कर सकती थी, ठीक है। तो अमृत बाज़ार पत्रिका वालों ने क्या किया, रातों रात न्यूज़पेपर की लैंग्वेज चेंज कर दी, उसको इंग्लिश कर दिया, तो बड़ा फेमस है। हिंदू पैट्रियट इंग्लिश में था, हरीश चंद्र मुखर्जी और गिरीश कुमार घोष ने लाया था। तो यहाँ कंफ्यूज मत होना, शिशिर कुमार घोष एंड गिरीश कुमार घोष। तो शिशिर कुमार घोष ने आपका ये वाला एबीपी लाया था, ठीक है। Star plus ABP Shishir Kumar relate कर लो एस एस से, ठीक है। बंगाली न्यूज़पेपर सुरेंद्रनाथ बनर्जी का था, लेकिन ये इंग्लिश में था। पुणे पैक्ट किससे रिलेटेड था? डाउन ट्रोडन क्लास से रिलेटेड था। हुआ क्या था कि नाइनटीन थर्टीज़ में आपके रामसे मैकडोनल्ड थे prime minister England, UK England के। तो उन्होंने क्या किया, एक वो लॉलीपॉप फेंकी और उन्होंने कहा, क्या कहा कि जो डाउन ट्रोडन क्लास है, हरिजन है, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब, उनका जो उनके लिए अलग से सेपरेट इलेक्टोरेट लाया जाएगा। सेपरेट इलेक्टोरेट क्या होता है कि मतलब अगर फॉर एग्जांपल 1909 में मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट लाया गया था, तो उसका मतलब क्या है कि अगर मुस्लिम खड़ा हुआ है इलेक्शन में तो सिर्फ मुस्लिम ही वोट करेंगे। तो ये था। उससे नुकसान क्या है कि मान के चलो एक पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, यहाँ मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट है और वहाँ पे 80 परसेंट जनता मुस्लिम है और 20 परसेंट जनता हिंदू है। तो अब सेपरेट इलेक्टोरेट है, मुस्लिम को पता है कि मुझे वोट जो देंगे वो सिर्फ मुस्लिम ही देंगे, तो मुस्लिम सिर्फ किसके लिए ध्यान रखेगा, सिर्फ मुस्लिम्स का ही ध्यान रखेगा। जो 20 परसेंट हिंदू हैं या 30 परसेंट है उनका तो कोई ध्यान रखा नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये सेपरेट इलेक्टोरेट था। बाद में ये सिखों के लिए और आगे भी बढ़ गया। जब 1930 में जब रामसे मैकडोनल्ड ने ये बात कही कि एस सी एस टी वालों को भी हम देंगे, तो महात्मा गांधी ने इसका बहुत विरोध किया। उनको बहुत दुख हुआ कि ये तो हिंदू, जो हिंदू कास्ट है उसमें ही एक तरह से आप फूट डाल रहे हो, उसको ही अलग कर रहे हो। तो ये बाद में पूना पैक्ट साइन हुआ, उन्होंने मतलब एक उपवास किया और बाद में बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में पुणे जेल में एक पैक्ट साइन हुआ 1932 में। उस पैक्ट में ये साइन हुआ कि सेपरेट इलेक्टोरेट तो नहीं होगा, लेकिन जो हिंदू सीट्स होंगी, हिंदू सीट्स होंगी जहाँ पे हिंदू खड़े होते हैं, उसमें क्या होगा कि उसमें अलग से एस सी एस टी को रिजर्वेशन दिया जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से था। अगला क्वेश्चन है आपका कि भूदान मूवमेंट कहाँ से शुरू हुआ? देखो ये उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ था, बहुत अच्छा मूवमेंट था। इसमें क्या था कि जो ज़मींदार थे वो अपनी स्वेच्छा से अपनी जो ज़मीन थी वो दे देते थे, दान कर देते थे। आंध्र प्रदेश में शुरू हुआ था, ठीक है, अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट में। 1909 में अभी मैंने आपको बताया कि 1909 में क्या था, तो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन था। सिंपल है यार, ठीक। अच्छा, स्वदेशी और बायकॉट मूवमेंट ये सबसे पहले कहाँ इस्तेमाल किया गया था? स्वदेशी और बायकॉट मूवमेंट सबसे पहले कहाँ इस्तेमाल हुआ था? बंगाल पार्टीशन में। बंगाल पार्टीशन 1905 में हुआ था। 20 जुलाई 1905 को अनाउंस हुआ। 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन जो है उसको अनाउंस कर दिया गया। बंगाल पार्टीशन जुलाई में अनाउंस हुआ और 7 अगस्त स्वदेशी आंदोलन अनाउंस कर दिया गया और 16 अक्टूबर 1905 को जो है वो इफेक्ट में आ गया। क्या? पार्टीशन ऑफ बंगाल। और 1911 में उसको कैंसिल भी कर दिया गया। लॉर्ड कर्जन ने ये जो है शुरू किया था। ऐसा बताते हैं अगर ये कर्जन ना होता तो हिस्ट्री कुछ और होती, ठीक है, इसने पॉलिसीज़ कुछ अच्छी नहीं ली। स्वदेशी बायकॉट आप समझती हो, स्वदेशी मतलब अपने जो भारत में बनी हुई चीज़ें यूज़ करना, बायकॉट मतलब जो अंग्रेजी चीज़ें थी उसको बायकॉट करना। तो मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स में इसमें लड़ाई भी हुई थी। स्वराज पार्टी किसने बनाई थी? तो ध्यान रखना 1900 जो आपका नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चल रहा था तो 1922 में चौरी चौरा कांड हुआ था, ठीक है, पुलिस थाना को जला दिया था। तो वहाँ पे जो है महात्मा गांधी ने मूवमेंट को वापस ले लिया था। तो उसके बाद जो है कुछ लीडर्स जो हैं वो उन्होंने अपनी अलग पार्टी बनाई थी, उसको नाम दिया था स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी में थे आपके कौन? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। इन्होंने इलेक्शंस कंटेस्ट करना डिसाइड किया था, ठीक है। वर्नेकुलर प्रेस एक्ट किसने कैंसिल किया था? तो ध्यान रखना लिट्टर, लॉर्ड लिट्टन ने इसको इशू किया था और रिपन ने इसको हटाया था, ठीक है। टाइम पीरियड देख ही रहे हो, सेवेंटी सिक्स से एटी और एटीन एटी से एटीन एटी फोर।
प्रार्थना समाज के फाउंडर कौन थे? Atmaram Pandurang. In the year 1867 he founded Prarthana Samaj. Kol rebellion किसने लीड किया था? तो ध्यान रखना कोल रिबेलियन छोटा नागपुर रीजन में हुआ था, जो झारखंड वाला रीजन है वहाँ। बुद्धू भगत जो है इसके लीडर थे। टैक्स के अगेंस्ट हुआ था ये, बहुत टैक्स जो है वो लिया जाता था। ट्राइब्स थे ओराउन्स ट्राइब, ये ट्राइब ट्राइबल मूवमेंट था एक, तो वहाँ पे हुआ था, ठीक है। हरिजन सेवक संघ के फाउंडर कौन है? तो ध्यान रखना महात्मा गांधी हरिजन सेवक संघ के फाउंडर हैं। 30 सितंबर 1932, ये देखो मतलब रिलेट कर लो आप कि जो वो पूना पैक्ट और ये सब, ठीक है। घनश्याम दास बिरला इसके पहले सेक्रेटरी थे। कौन से एक्ट में जो ब्रिटिश पार्लियामेंट था उसने ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेड मोनोपोली ख़त्म कर दी थी? मतलब पहले क्या था कि ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी परमिशन लेके, तो ऐसा था कि सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी ही रूल कर सकती है। तो वहाँ पर ब्रिटिश पार्लियामेंट में आए दिन हंगामे होते थे क्योंकि ये बहुत पैसे वाले हो गए थे, ठीक है। तो फिर इन्होंने नंबर ऑफ़ एक्ट्स आए उनकी कमर कसने के लिए। सबसे पहला एक्ट तो यही आया था जहाँ पे गवर्नर ऑफ बंगाल क्या बन गया था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बन गया था। उसके बाद फिर ये वाला जो एक्ट आया चार्टर एक्ट ऑफ 1813, 1813, तो इसमें मोनोपोली को ख़त्म कर दिया गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी ऐसा नहीं है कि अकेला ही ट्रेड करेगा, दूसरे भी ट्रेड कर सकते हैं। और खाली दो चीज़ों को छोड़ दिया था, चाइना से ट्रेड जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी करेगा और जो चाय का ट्रेड होता है वो भी ईस्ट इंडिया कंपनी ही करेगा, ठीक है। इंडिपेंडेंस से पहले कौन सी प्रिंसली स्टेट थी जो सबसे बड़ी थी? तो हैदराबाद बहुत बड़ी थी, इन सब में सबसे बड़ी हैदराबाद ही थी, ठीक है। और हैदराबाद ने पहला जो है सब्सिडरी अलायंस साइन भी पहले किया था। ऑपरेशन ध्यान रखना हैदराबाद, जूनागढ़ और कश्मीर, जब भारत इंडिपेंडेंस के बाद ये तीनों प्रिंसली स्टेट को मिलाने में बहुत प्रॉब्लम आई थी। तो जूनागढ़ में तो इलेक्शन हो गया था, हैदराबाद में ध्यान रखना पुलिस एक्शन हुआ था, और पुलिस एक्शन जो हुआ था उस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन पोलो, ठीक है। स्ट्रेची कमीशन किससे रिलेटेड है? स्ट्रेची कमीशन जो है आपकी लॉर्ड लिटन से रिलेटेड है, 1876 80 ड्रॉट अकाल जो पड़ा था ना उससे रिलेटेड था ये Strachey commission. Hunter commission Ripon, Strachey commission Lytton. Miratul Akbar Persian language में किसने ये जो था एक किताब थी किसने लिखी थी? तो राजा राम मोहन राय ने लिखी थी। और ध्यान रखना जो अकबर रूलर थे, मुगल एम्पायर अकबर टू थे, ठीक है, उन्होंने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी, तो ये आप ध्यान रखना। इसी के साथ हमारे क्वेश्चंस ख़त्म होते हैं सारे। प्लीज़ फ्रेंड आपके फीडबैक दें, कैसे लग रहे हैं आपको लेसन और कौन से टॉपिक्स पे आप लेसन चाहते हैं।
हमको काफ़ी मोटिवेशन मिलता है उससे, हमको, मुझे, मेरी टीम को। Thank you so much.